आज की वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट से जब इंटरेक्शन होता है तो एक सवाल आता है कि क्या हमारा Plan b होना चाहिए। एक बहुत फेमस सीरीज आई थी रिसेंटली, एस्पिरेंट सीरीज, जिसमें एक बहुत अच्छा डायलॉग था जिसमें एक सीनियर आईएएस ऑफिसर कहते हैं, वो चाहते हैं कि उनका बेटा भी आईएएस बने, और वो ये कहते हैं कि मेरा कोई Plan b नहीं था, इसीलिए जो है मैंने इतनी मेहनत करी इतनी शिद्दत से, और ये जो है Plan b नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये नहीं है, इसका मकसद ये भी है कि रिसेंटली कुछ ऐसी न्यूज़ आई जिसमें कि एज अ कंट्री जो हमारा स्ट्रेस लेवल है, खासकर स्टूडेंट्स का, यूथ का जो स्ट्रेस लेवल है जो लगातार बढ़ता जा रहा है, उसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। uh, क्या उसके पीछे डाटा है? मैं डाटा के साथ बात करूंगा, मैं थोड़ा कोशिश करूंगा कि जितना हम ज़्यादा रैशनल बात कर सकें वो जो है यहाँ पर हम बात करें। रिसेंटली हमने देखा कि नीट टॉपर, ठीक है, 2017 ऑल इंडिया टॉपर, 22-23 लाख बच्चा पेपर देते हैं, और अगर किसी का फर्स्ट रैंक आ रहा है तो आप सोच के चलिए कि how much talented that person is. और वो एक फैमिली का लॉस नहीं है, वो एक I would say nation का लॉस है। और उसके अलावा हमने देखा रिसेंटली आईआईटी गुवाहाटी में स्टूडेंट ने सुसाइड किया। ये वो स्टूडेंट्स हैं जिनको लाखों बच्चे जो हैं लुक अप टू करते हैं, नीट का टॉपर, आईआईटी का स्टूडेंट। उसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स जो aspirants हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं, वो मैसेज करते हैं कि सर हमारा कोई Plan b नहीं है, हम अगर ये नहीं करेंगे तो हमारी मतलब लाइफ कुछ भी नहीं होगी, ठीक है, आ, हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे, हमारा कोई Plan b नहीं है। बाकी जो प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड के बच्चे हैं या प्रिविलेज्ड क्लास के बच्चे हैं उनके पास Plan b होता है, हमारे पास कोई Plan b नहीं है, हमारे पास यही एक ऑप्शन है एग्जाम करने की, और जो है हमें गाइड कीजिए, ठीक है। तो मैं उन सारे इश्यूज को डिस्कस करूंगा, मैं बहुत फेयरली डिस्कस करूंगा, बिल्कुल डाटा के साथ, दोनों व्यू पॉइंट बताऊंगा। उसके बाद ये भी बताऊंगा कि हम ये डिस्कस करेंगे फेयरली कि क्या स्ट्रेटजी हो सकती है, क्या क्राइटेरियाज हो सकते हैं अगर आप Plan b सोच रहे हैं, और क्या-क्या ऑप्शंस हो सकती हैं, ठीक है। Obviously that very much dependent upon कि आपका, आपका बैकग्राउंड क्या है, ठीक है, आपका इंटरेस्ट है, बहुत सारी चीजों पे है। वो सारी चीजें आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। I really want कि ये वीडियो जो है मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचे और मैक्सिमम बच्चे इसको पूरा देखें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। uh, इसको बनाने का सिर्फ यही मकसद है कि जो स्ट्रेस लेवल बढ़ा है और जो बहुत ज्यादा कह लीजिए परफॉर्मेंस प्रेशर है, उसको थोड़ा ईज आउट करना और चीजों को बहुत फेयरली डिस्कस करना, ठीक है। You may agree with my view point और डिसएग्री, कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लिख सकते हैं, but the idea is to tell my view point to all the students, ठीक है जी।
चलो अब देखो, सबसे पहले मैं डाउन साइड की बात करता हूं कि डाउन साइड, जैसे वो मूवी में भी कहा गया कि भाई planb मेरा नहीं था, मेरा सिर्फ प्लान ए था, तभी मैंने जो है मेरा ये सिलेक्शन हुआ, ठीक है। तो सीधा सीधा इसके पीछे एक कहानी कही जाती है कि डिवाइडेड focus, कि आप जैसी planb के बारे में सोचेंगे तो कहीं ना कहीं आप focus नहीं है। बहुत, बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई planb कुछ नहीं होना चाहिए, आप एक ही चीज पे focus होने चाहिए, ठीक है, और वही आपका जो है, आ, आ, सिर्फ एकमात्र focus वही होना चाहिए। जैसे ही आप दूसरी चीज के बारे में सोचते हैं आपका अटेंशन स्पैन कम हो जाता है, ठीक है, लेस रिस्क टेकिंग, आपकी जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, वो कम हो जाती है। और वो अगर ये दोनों पॉइंट देखें तो कुछ हद तक ये सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर आप देखेंगे तो डिवाइडेड focus, अगर आप planb के बारे में सोच रहे हैं तो ऑब्वियसली आप कहीं ना कहीं अपना दिमाग उसमें लगा रहे हैं, एनर्जी उसमें लगा रहे हैं। और दूसरी चीज क्या है, आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। कहीं शायद हो सकता है कि आप थोड़ा ज्यादा मेहनत करते प्लान ए के लिए, जो आपका, अ, सही मायने में प्लान है, planb आते ही शायद आप थोड़ा सा आपके एफर्ट में कमी आ जाए, ठीक है जी। ये दो पॉइंट है, वैलिड है। ओके, बेनिफिट्स क्या है planb होने के, ठीक है, बेनिफिट क्या है दोनों, जो कहते हैं ना फ्लिप साइड भी है, ब्राइट साइड भी है। तो security and peace of mind, आपके पास planb है, आपको एक, एक दिमाग में एक पीस ऑफ माइंड है कि अगर ये नहीं हुआ तो ये डेफिनेटली मैं कर लूंगा, ठीक है, I I sail through my journey, ठीक है। अ, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अगर वो प्लान वर्कआउट नहीं किया, मेरे पास planb है। फ्लेक्सिबिलिटी, जो planb है वो आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी देता है करियर में, लाइफ पाथ में, ताकि आप जो है अडेप्ट कर सकें चेंजेस सर्कमस्टांसेस को। आपके पास लिमिटेड नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स हैं, मान लीजिए यूपीएससी सिविल सर्विसेज का पेपर दे रहे हैं, सीडीएस का, सीएपीएफ का, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, भाई एज लिमिट है और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स हैं डिपेंडिंग अपॉन, ठीक है, एग्जाम टू एग्जाम। तो वो जो है यहां पर आपकी वो फ्लेक्सिबिलिटी, अब वो अटेम्प्ट्स खत्म हो गई तो क्या करेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, ठीक है, तो वो आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है। उसके बाद लर्निंग एक्सपीरियंस की बात करें तो planb जो है एक वैल्यूएबल लर्निंग एक्सपीरियंस हो सकता है, आपको नई स्किल्स सीखने का मौका मिल सकता है, आपने शायद उन स्किल्स के बारे में सोचा ही ना हो, और हो सकता है कि वो स्किल्स सीखने के बाद आपको लगे कि ये आपके प्लान ए से भी बेहतर हुआ, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि आ, आपका मन का हुआ तो अच्छा, ना हुआ तो और अच्छा, क्योंकि वो फिर जो होता है वो भगवान, अ, के मन का होता है या भगवान का किया होता है, तो उससे आप नई चीजें सीखने के लिए तैयार होते हैं, ठीक है। ये कुछ उसके पोटेंशियल बेनिफिट्स हैं। अब मैं कुछ डाटा आपसे शेयर करना चाहता हूं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैंने एक वीडियो में और भी ये डाटा शेयर किया था। The idea is very clear कि सिर्फ मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा इस डाटा में। 2022-23 में सिविल सर्विसेज का प्रीलिम्स, ठीक है, ये डीमोटिवेट करने के लिए नहीं है, ये सिर्फ एक रियलिटी चेक है, ठीक है, ये रियलिटी चेक है। इसके पीछे मैं आपको जो है मंशा भी बताऊंगा। ग्यारह लाख, ग्यारह लाख पचास हजार ने अपीयर किया है, जो पेपर में बैठने वाले हैं पांच लाख अस्सी हजार लगभग लगभग, ठीक है, पांच से छह लाख बच्चा सिविल सर्विसेज का प्रीलिम्स में बैठता है, पेपर देता है, ठीक है, फॉर्म भरने वाले जितने भी हों, ठीक है। उसके बाद अगर मैं सीएपीएफ की बात करूं, दो लाख चौसठ हजार, लगभग नब्बे हजार, ठीक है, अलग-अलग एग्जाम में। अब ये जैसे जैसे आप मेंस में जाएंगे तो ऑब्वियसली जिनका प्रीलिम्स क्लियर होगा वही मेंस लिखेंगे। तो मैं पहली स्टेज की अगर मैं बात करूं, जो एग्जाम बड़े हैं, ठीक है, उनमें आपको ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मिलते हैं। सिमिलरली एनडीए में देखोगे तो एनडीए में जैसे अगर आप देखोगे तो छह लाख अड़सठ हजार, पांच लाख, ठीक है, ये बच्चे आपके अपीयर हुए हैं। तो एनडीए में यहाँ पर तीन लाख तिहत्तर हजार, तीन लाख छत्तीस हजार। सीडीएस की अगर आप बात करोगे तो सीडीएस में अगर आप देखोगे दो लाख पच्चीस हजार, तीन लाख तेरह हजार और यहाँ पर एक लाख सोलह हजार, एक लाख पचपन हजार, ठीक है। तो मोटा मोटा डेढ़ लाख बच्चा जो है सीडीएस में अपीयर हो रहा है। एनडीए में लगभग तीन से चार लाख के बच्चे के बीच में जो है बच्चे अपीयर हो रहे हैं और सीएपीएफ में लगभग एक लाख बच्चा अपीयर हो रहा है, ठीक है। अब इसमें नंबर ऑफ सीट्स को देख लेते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ सीट्स ये जो है आपका दिया हुआ है, ये UPSC की वेबसाइट से डाटा है, UPSC की एनुअल रिपोर्ट आती है, UPSC की वेबसाइट पे अवेलेबल है, गूगल पे करिए UPSC एनुअल रिपोर्ट, आपको मिल जाएगा ये डाटा, एक पीडीएफ मिलेगी उसमें से ये लिया गया है डाटा। 749 सीट्स सिविल सर्विसेज की, ठीक है, फॉरेस्ट सर्विसेज इसको 10, ठीक है, ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स। अब एक सीट के पीछे कितने बच्चों ने फॉर्म भरा है? 1460, 1460 ने फॉर्म भरा, 50% ने नहीं दिया, चलो मैं उसको भी निकाल देता हूं, 730। एक सीट के पीछे कितने बच्चे अपीयर कर रहे हैं प्रीलिम्स? 730, 730 स्टूडेंट। एक ही का होगा, 729 का नहीं होगा। ये मतलब ये तो फैक्ट है, इसमें कोई आ, मतलब ये कोई आ, वो बात तो नहीं है कि हम इसको कुछ छुपा रहे हैं, ठीक है। I think ये सबको कहीं ना कहीं दिमाग में क्लियर है। ओके, सिमिलरली यहां पर अगर आप देखेंगे Indian forest services 2500 students for one seat, again say 50% is not appearing, still 1200 students approximately, मोटा मोटा लेके चल रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है। Engineering services 573, again the idea here is कि एक सीट के पीछे 400, 500, 1000 बच्चा जो है पेपर दे रहा है, ठीक है। तो ये है आपका आइडिया। अगर आप यहां पर नंबर ऑफ सीट्स देखोगे 1950, 60, 61, 2022, 23, ठीक है, ये पूरा जब से UPSC एग्जाम कंडक्ट कर रहा है 3000, ठीक है, ये पीक करा था 7600, 7600 मैक्सिमम सारी सीट्स मिला के, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, इनडायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, सारी रिक्रूटमेंट मिला के 7600, ये जो है ये डाटा आपका 2022-23 का लगभग 6000, मोटा मोटा 6000 स्टूडेंट जो हैं, कह लीजिए कैंडिडेट्स सिलेक्ट किए जाते हैं। बच्चे कितने हैं? 5, 6 लाख, 10 लाख, अलग अलग एग्जाम में। ये तो अभी मोटा मोटा मैं सिविल सर्विसेज का ले रहा हूं, और बहुत सारे हैं। तो अगर मान लो हर साल 10 लाख बच्चा भी है, सारी सीट्स मिला के, सारे एग्जाम्स मिला के, ठीक है, कितना हो रहा है आपका 6000, ठीक है। तो बहुत ही क्लियर है एक बात, ठीक है, कि सिलेक्शन जो है वो 6000 का होगा। अब फिर वो इसमें देखो इमोशनल कैसे किया जाता है, इमोशनल के भाई, अ, देखो एक होता है फैक्ट, एक होता है फेक motivation. मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि आप तैयारी ना करें, अ, मैं कह रहा हूं कि बिल्कुल जी जान तैयारी करें, बिल्कुल तसल्ली बख्श तैयारी करें, अपना 100% एफर्ट दें। आपको कभी फ्यूचर में ये ना लगे कि मैंने एफर्ट कहीं अपना कम किया। बट आपको ये समझना है कि इस पूरे प्रोसेस में कितने स्टूडेंट्स का क्लियर होगा, ठीक है। मैं अपने लिए 2 साल, 3 साल, 4 साल का समय रखूंगा, इसमें मैं अपना बेस्ट दूंगा, बट एक कट ऑफ डेट, ठीक है, एक कट ऑफ डेट कुछ भी हो सकती है। उसके बाद मैं I will start working on my plan B, ठीक है। मैं अपने planb 2 साल के बाद, 3 साल के बाद, 2 साल पूरी डेडिकेटेड तैयारी करी, उसके बाद अब मैंने planb पे भी काम करना शुरू कर दिया थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो ये रियलिटी को एक्सेप्ट करना, और planb को आप ये मत समझो कि planb कोई बिल्कुल, अ, उसके क्राइटेरियाज मैं डिस्कस करूंगा, मैं आप यहां पर कोई करियर काउंसलिंग नहीं कर रहा हूं, बट सिर्फ आपको बताना चाह रहा हूं कि क्या, कैसे चीजों को सोच सकते हैं, ठीक है, कैसे चीजों को सोचना चाहिए, फैक्ट्स को, अ, देखना चाहिए कि हाँ जी एक ही सीट है, आपको एक ही सीट चाहिए होती है, अ, आपको इतनी सारी सीट्स थोड़ी ना चाहिए हैं। But again the reality is the competition, it is not just your, uh, hard work, कहीं ना कहीं वो लक फैक्टर है, ठीक है। अ, अब वो देखो, आ-, ऐसे समझो कि सिविल सर्विसेज में मान लो 1000 बच्चे हैं, अब जो जिनका इंटरव्यू में सिलेक्शन, मतलब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, वो सारे ही बहुत अच्छे हैं, ठीक है, या कह लीजिए शुरू के जो 5000 बच्चे हैं वो बहुत अच्छे हैं, सारे इक्वली कॉम्पिटिटिव हैं, बट उनमें से 1000 का सिलेक्शन हो रहा है। ऐसा नहीं कि बाकी जो 4000 हैं या बाकी 2000 हैं वो अच्छे नहीं हैं। द सिंपल थिंग इज के hard luck you can say, ठीक है। आई नो बहुत सारे बच्चों को ये सुनने में बुरा लगेगा, बट दिस इज ट्रुथ, ठीक है, hard truth, bitter truth, harsh truth, but the thing is के you need to work on your plan B, ठीक है जी। और वो, अ, जो बच्चे एसएसबी देते हैं, अ, सीडीएस का या बाकी फोर्सेस का, तो कहा भी जाता है वहां पे कि इस एसएसबी में किसी समय पर अमिताभ बच्चन आए थे, राहुल द्रविड़ आए थे, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आए थे। अब इन, इन, इन पर्सनैलिटीज का इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है। So they, they excel in their, uh, respective careers. So the idea here is, तो it is, it is not the end, ठीक है, it is the beginning of new journey, new chapter in life. Okay, चलो, uh, अब इसमें क्या किया जा सकता है, ठीक है। देखो इसमें सबसे पहले वाई, आपका why, why, why you are preparing for civil services, why you are preparing for CAPF, CDS, for that matter any particular exam, SSC, CGL, ठीक है, कोई भी एग्जाम के लिए आप क्यों प्रिपेयर कर रहे हैं, वाई, ठीक है, आपका रीजन क्या है, ठीक है, और उस रीजन या उस वाई से अलाइन होता हुआ कौन सा और गोल हो सकता है, उससे अलाइन होता हुआ आपका और क्या करियर ऑप्शन हो सकता है जो आप अडॉप्ट कर सकते हैं। So alignment with your personal goals and values, goals and values, feasibility and practic-, practicality, ठीक है, फिजिबल होना चाहिए, ठीक है। आप, आप इस, इसको मैं और डिटेल में डिस्कस करूँगा। Potential for success and growth, उसका पोटेंशियल क्या है फ्यूचर में, 10 20 30 साल में उसका पोटेंशियल क्या हो सकता है। Though it is very difficult to measure the potential of any career in the today's field, जिसमें एआई है, रोबोटिक्स है, बहुत सारी चीजें हैं, बट स्टिल, ठीक है। टाइम एंड एफर्ट रिक्वायर्ड, अब वो कितना स्मूथ है ट्रांजिशन, प्लान ए से planb कितना स्मूथ है वो ट्रांजिशन आपका, और impact on work life balance. देखो क्लैरिटी ऑफ प्लान ए, अगर आपका प्लान ए बहुत क्लियर है, ठीक है, बहुत ज्यादा क्लियर है plan A, understanding your level of commitment, ये बहुत क्रूशियल है, तो आपको बहुत ज्यादा planb की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट अगेन आप कहेंगे मेरे को तो बहुत क्लियर है कि यही करना है, but the again government of India, UPSC, recruitment agencies ने एक टाइम लिमिट सेट कर रखी है, ठीक है, अपर एज लिमिट सेट कर रखी है किसी भी एग्जाम के लिए, किसी भी कैटेगरी के लिए एक अपर एज लिमिट है। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि जी नहीं, आप नहीं दे सकते, तो, तो planb तब भी तो काम करेगा। तो एक सर्टन टाइम लिमिट के बाद आप, बेशक आपका कमिटमेंट लेवल बहुत अच्छा है, there is no doubt about this, but एक सर्टन पॉइंट के बाद आप उस planb पे, जो भी आपका planb है उस पे काम करना शुरू करें। टाइम सेंसिटिविटी, अगेन वो पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी डिस्कस कर चुका। पर्सनल इंटरेस्ट एंड स्किल्स, मेरा पर्सनल इंटरेस्ट क्या है, मेरी स्किल्स क्या है, उससे अलाइन होना चाहिए वो चीज, ठीक है जी। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है। एक जापानीज कंसेप्ट है इकिगाई, ठीक है, हो सकता है बहुत सारे लोगों ने सुना हो, मैंने इस पे वीडियो भी बनाया था। इकिगाई, इकिगाई कंसेप्ट क्या कहता है, एक मोटा मोटा कहें तो पैशन, ठीक है, आपका पैशन क्या है लाइफ में, पर्पस क्या है आपका लाइफ में। तो it is not just passion, it is your strength, आपका स्ट्रेंथ एरिया क्या है जिसको आपको करके अच्छा भी लगता हो, आपका स्ट्रेंथ एरिया भी हो, दुनिया की नीड भी है, दुनिया मतलब, अ, उस, उस, उस आपकी जो स्ट्रेंथ है उससे लोगों की कुछ मदद हो रही है और उसको आप मोनेटाइज कर सकते हो, ठीक है, उससे आपको कुछ पैसा भी अर्न हो सकता है। अगर ये चारों चीजें एक किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में हो रही हैं, उसमें आपकी स्ट्रेंथ है, उसको काम को करके आपको अच्छा लगता है, लोगों की नीड है वो, और उसको मोनेटाइज कर सकते हो, दैट बिकम योर एरिया, ठीक है, वो आपका कह लीजिए बिल्कुल पिन पॉइंट वो एरिया आपका बन जाएगा। चार चीजें देखनी है आपको उसमें। लर्निंग अपॉर्चुनिटीज, ठीक है, ऑब्वियसली आपकी लर्निंग अपॉर्चुनिटीज क्या हैं, कहां कहां से आप उन चीजों को सीख सकते हैं। अच्छी बात क्या है आज के समय पर, क्लासरूम में पढ़ाई जितनी हो रही है वो बहुत कम है, यूट्यूब है, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत अच्छे कोर्सेज हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के कोर्सेज हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट ऑथराइज्ड कोर्सेज हैं या कह लीजिए गवर्नमेंट बैक्ड कोर्सेज हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हैं या बहुत नॉमिनल कॉस्ट पे अवेलेबल हैं, ठीक है। तो उनको जाकर आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। रिस्क मैनेजमेंट की बात करें, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, देखो जो Plan B है वो अगर प्लान ए आपको बहुत ज्यादा रिस्की है तो Plan B ना थोड़ा सा स्टेबल होना चाहिए, कहीं ना कहीं वो आपको थोड़ा फाइनेंशियल सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। ये एक बेसिक सा प्रेमाइस है Plan B का, ठीक है। अगर आपका प्लान ए कामयाब नहीं होता, ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्लान ए भी बहुत रिस्की है Plan B भी रिस्की है, ठीक है। मतलब आप कॉन्टिन्यूअसली तो थोड़ा ठहराव, एक कह लीजिए थोड़ा सा आपने अगर बहुत रिस्क लिया, तीन चार पांच साल लगाए, जो भी आपको ठीक लगता है, उसके बाद थोड़ा सा एक स्टेबिलिटी आना जरूरी है। Then आपका uncertainty in plan A, A and B helps manage the uncertainty inherent in pursuing plan A, ठीक है। तो again the idea is the same thing, ठीक है। अगर आपका अनसर्टेनिटी है प्लान ए में तो आपको Plan B में थोड़ी सी सर्टेनिटी नजर आनी चाहिए, ठीक है, आइडियली। अब ये मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल ऐसे स्टेबल प्रोफेशन होना चाहिए, बट आपको लगना चाहिए कि ठीक है मेरे बेसिक्स कवर हो रहे हैं। पैशन एंड वर्सेस प्रैक्टिकलिटी, ठीक है। अब आप कहेंगे जी मैं इस चीज के लिए पैशनेट हूं, बट क्या वो प्रैक्टिकल है, ठीक है, क्या वो फिजिबल है, क्या वो जो है वो अलाइन कर रहा है, क्या आपके पास वैसे रिसोर्सेज हैं, ठीक है। रिसोर्सेज हर तरीके के, financial resources, family support wise, सारी चीजें जो है वहां पर आपको मिलनी चाहिए। मार्केट में उसकी डिमांड है या नहीं, वो ऑलरेडी हम इकिगाई वाले कंसेप्ट में डिस्कस कर चुके हैं। लॉन्ग टर्म विजन, ठीक है, लॉन्ग टर्म विजन के साथ आपका अलाइन है या नहीं, ठीक है, आप में लाइफ में क्या चाहते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल के लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं। मान लो एक स्टूडेंट है जो जुडिशरी की तैयारी कर रहा है, जुडिशियल ऑफिसर बनना चाहता है, उस, उसका अगर सिलेक्शन नहीं हुआ, ही और she started practicing law, ठीक है, एज अ लॉयर। फ्यूचर में जाके जुडिशियल ऑफिसर या जज बनने का मौका है, तो कहीं ना कहीं वो अलाइनमेंट है। लॉन्ग रन में वो चीज आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आप आईएएस या आईपीएस बनना चाहते हैं सिविल सर्विसेज में, स्टेट सिविल सर्विसेज में आपको फ्यूचर में स्टेट सिविल सर्विसेज के थ्रू वन थर्ड सीट्स रिजर्व होती हैं फॉर आईएएस आईपीएस, तो स्टेट सिविल सर्विसेज के में कुछ साल सर्व करने के बाद आप आईएएस आईपीएस में प्रमोट हो सकते हैं, वो ऑप्शन है, आपके लॉन्ग टर्म विजन के साथ अलाइन है, जो भी मतलब जो भी आप सोच रहे हैं, ठीक है। सो करियर फ्लेक्सिबिलिटी, तो यहां पर आपकी एक जो है लॉन्ग टर्म करियर फ्लेक्सिबिलिटी है। A well thought out plan B जो है आपको करियर फ्लेक्सिबिलिटी देता है, अडेप्ट टू चेंजिंग सर्कमस्टांसेस और still progressing towards your long term vision. और कई बार ऐसा है कि जब आप Plan B परस्यू करेंगे तो हो सकता है आपको लगे कि ज्यादा सूटेबल है, ठीक है। और क्या चीज आपको ध्यान में रखनी है, टाइम एंड एनर्जी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्लान ए के बाद Plan b में बहुत ज्यादा, मतलब आपको ऐसा फील नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको वो अपने जनरली प्रॉब्लम क्या आता है बहुत सारे बच्चों को ना, स्ट्रेस लेवल क्या होता है कि यार वो चीज अगर मैं शुरू करूंगा फिर वो मेरे को स्क्रैच से शुरू करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो मतलब आपने एक मेहनत करी किसी चीज में, फिर अब जब Plan b कर रहे हो वो भी बिल्कुल स्क्रैच से शुरू कर रहे हो, सो वो बहुत ज्यादा एफर्ट होगा वहां पर। तो टाइम एंड एनर्जी जो है आपका वहां पर थोड़ा सा सेव होना चाहिए, मतलब थोड़ा स्मूथ होना चाहिए वो, वो ट्रांजिशन जो है प्लान ए से Plan b. ये मैं पहले भी बात कर चुका हूं। Support system, financial support system, family support system, family आपकी वो सपोर्ट कर रही है नहीं, ठीक है, आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नहीं है तो वो आपको वो कन्विंस करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि ये Plan b है और ये नहीं हुआ तो मैं I will take this route, ठीक है। You have to convince जो भी फैमिली फ्रेंड्स, ठीक है, जो, जो भी आपका सपोर्ट सिस्टम है, ठीक है। नेक्स्ट आता है realistic एग्जिट स्ट्रेटजी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, when to switch, smooth transition, कब स्विच करना है, जो मैं बार-बार बात कर रहा हूं, दो साल तीन साल, जो भी आप अपने लिए टाइम सेट करें, ठीक है। उसके बाद धीरे-धीरे आप Plan b पे काम करना शुरू कर देंगे, ठीक है। अब क्या ऑप्शंस हो सकती हैं, अगेन यहां पर मैं एक नोट दे दूं कि ये करियर काउंसलिंग सेशन नहीं है। आप बहुत सारे करियर्स हैं आज के समय पर, मतलब बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ये कोई टेलर मेड सॉल्यूशन नहीं है, सबके अपने अपने सर्कमस्टांसेस हैं, सबके अपने अपने सिचुएशंस हैं। बट एक ओवरऑल ऑप्शंस क्या हो सकती हैं, कैसे सोच सकते हो आप इनके बारे में। देखो, एक है सबसे पहले गवर्नमेंट करियर्स, ठीक है जी। एक गवर्नमेंट जॉब मान लो आपने टारगेट किया, नहीं हुई, मान लो सिविल सर्विसेज है, सिविल सर्विसेज के लिए I was talking to one of the student कि जी Central Armed Police Forces examination, CAPF examination, unfortunately और fortunately I, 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 I don't know कि CAPF has become a plan B option for civil services, for CDS aspirants, ठीक है। तो ये CAPF is has become kind of a plan B option, ठीक है। तो वो है, ठीक है। वहां पर अगर आप देखेंगे सर्विसेज में जाएंगे, हो सकता है बहुत सारे लोग नाराज हो जाएं मेरी इस बात से, बट अगर आप जाएंगे, I have also served there, ठीक है, तो वहां पर ये चीज आपको देखने को मिलती है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का वो Plan b ही था, प्लान ए एग्जीक्यूट नहीं हुआ, अच्छी गवर्नमेंट जॉब, गेस्टेड ऑफिसर रैंक की, तो वो वहां पर चले गए, ठीक है जी, ओके। नेक्स्ट आता है गवर्नमेंट जॉब्स, ठीक है जी, और गवर्नमेंट जॉब एसएससी सीजीएल है, सीएचएसएल है, सब इंस्पेक्टर है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, स्पेशलिस्ट ऑफिसर, आईबी, आईबी में एसीआईओ का एग्जाम है। तो ये सारे क्या है आपके Plan b हो सकते हैं। देखो अब आप कहोगे कि अच्छा ये कैसे Plan b है, आप गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आप हमेशा एक पर्टिकुलर एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं जिसपे आपका मेन focus होता है, जो आपका मेन आइडिया होता है। But at the same time जो बाकी एग्जाम्स हैं वो आपके एक तरीके से Plan b के रूप में चल रहे होते हैं, ठीक है जी।
उसके अलावा प्राइवेट सेक्टर हो सकता है, ठीक है, जिसमें आप एक अच्छी कॉर्पोरेट जॉब देख सकते हो। लीगल सर्विसेज, बहुत सारे लोग लॉ करते हैं, एलएलबी करते हैं, ठीक है, उन्होंने बहुत सारी पढ़ाई कर ली है, खासकर अगर हम ये बहुत सारा ऑडियंस जो है गवर्नमेंट सर्विसेज की तैयारी कर रहा है, तो क्योंकि उन्होंने पढ़ लिया तो लॉ एक बिकम वेरी नेचुरल ऑप्शन, क्योंकि आपने वो जब आप लॉ प्रैक्टिस करोगे तो you would be a better lawyer, क्योंकि आपने बहुत बड़ी अच्छी रिसर्च, बहुत सारी पढ़ाई कर ली है, ठीक है। एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हो, ठीक है, और एमबीए, ठीक है, you can go for MBA also, ठीक है, ये एक ऑप्शन आपके पास हो सकता है। उसके बाद आप एजुकेशन और रिसर्च में, फर्दर एजुकेशन और रिसर्च में, मान लो आप ग्रेजुएशन आपने की है, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडी, ठीक है, वो आप कर सकते हो, नेट जेआरएफ दे सकते हो, टीचिंग फील्ड में जा सकते हो, think tank, UN, international organisations के लिए ट्राई कर सकते हो, ये है आपका एक प्लान भी हो सकता है। एनजीओज, सोशल वर्क, ठीक है, एनजीओ या सोशल वर्क अगर आपको लगता है कि आप ट्रूली कमिटेड हो, ठीक है, सोशल सेक्टर में काम करने के लिए, तो वो एनजीओज, बहुत सारी इंटरनेशनल एनजीओज हैं, उनमें काम कर सकते हो। टेक्नोलॉजी एंड डिजिटल, अगर आपका वो फ्लेयर है टेक्नोलॉजी वाला, ठीक है, टेक्नोलॉजी का फ्लेयर है, आपको अच्छा लगता है, तो आज के समय पर बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं। वीडियो एडिटिंग, ठीक है जी, data science, AI, robotics, digital marketing, video editing, website development, ये सारी टेक्नोलॉजी रिलेटेड फील्ड्स हैं और बहुत अच्छी हैं। फ्यूचर मतलब लिटरली कहें तो इन्हीं का है, और इसमें आप आगे बहुत एक्सेल कर सकते हैं, ठीक है, साथ साथ में अपना काम कर सकते हैं। और ये काम ऐसे हैं, मतलब अगर आप इस, इस टेक्नोलॉजी और डिजिटल की बात करें तो इसमें बहुत सारा आपको वाइल डूइंग योर प्रिपरेशन आप इसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी आपको जॉब्स जो हैं यहाँ पर मिल जाएंगी, पार्ट टाइम बहुत सारी जॉब्स आपको मिल सकती हैं, ठीक है, जिसको गिग इकोनॉमी आज के समय पर हम बोलते हैं, ठीक है, gig economy. Sports and fitness, हो सकता है कि अगर आप मान लो स्पोर्ट्स को लेकर बहुत ज्यादा एक्टिव हैं या स्पोर्ट, स्पोर्ट्स को बहुत पसंद करते हैं, तो फिटनेस कोच है, स्पोर्ट्स है, एथलेटिक्स है, इसको आगे फर्दर परस्यू कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो आज के समय पर फिट होना चाहते हैं और एक कहीं ना कहीं फिटनेस का लोगों में ज़्यादा अवेयरनेस आई है, तो एक ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो मैं सिर्फ आपको ब्रॉडली कैटेगराइज कर रहा हूं चीजों को, ठीक है, there might be n number of options, ठीक है। अब जब मैं एंटरप्रेन्योरशिप की बात कर रहा हूं तो इसमें बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, ठीक है। एमबीए, एमबीए में एमबीए फाइनेंस है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, एमबीए मार्केटिंग है, अगेन, ठीक है। Post graduate options, defence and public administration, अगर आपको लगता है कि मैं इसी फील्ड में आगे रखना चाहता हूं तो masters MA in defence strategic studies, public administration, ठीक है, post graduate diploma in security management, ठीक है, law and criminology, science, MSc in criminology, forensic science, ठीक है, एलएलएम हो गया आपका, ठीक है, बिजनेस एंड इंटरनेशनलाइजेशन जो अभी हमने डिस्कस किया एमबीए का, देन आपका community and security, so post graduate diploma in disaster management, community development, cyber security, ये सारी चीजें हो सकती हैं। फर्दर एजुकेशन ऑप्शंस, ठीक है। सो अगेन बार बार मैं वही सारी चीजें रिपीट कर रहा हूं, और ये जरूरी नहीं है कि ये कोर्सेज आप करें, आज के समय पर it is important to have a skill than a degree, ठीक है। अगर आपके पास स्किल्स हैं तो बहुत सारी कंपनीज आजकल ये कहती है कि हमें आपसे डिग्री नहीं चाहिए, हमें स्किल्स चाहिए। अगर आप ये प्रूव कर देते हो कि आपके पास वो रिक्वायर्ड स्किल्स हैं तो हम आपको हायर कर लेंगे, ठीक है। खासकर ये टेक्नोलॉजी रिलेटेड जो चीजें हैं, ठीक है। सो एमबीए है, अ, BCA, MCA, MCom, BCom, psychology. Again the idea here is not to tell you about all this courses, ये तो आप गूगल करोगे बहुत सारी चीजें मिल जाएँगी, ठीक है। जर्नलिज्म, मास कम्युनिकेशन, ठीक है, ये एक बहुत अच्छी फील्ड है, अ, जिसमें अगर आप you are very good speaker और आपको अच्छा लगता है, you can go into that field. बहुत सारे ऐसे आपको जर्नलिज्म में जो आज के समय पर बहुत टॉप पर्सनैलिटीज आपको जर्नलिज्म में मिलती हैं, बहुत सारी आप उनके बारे में पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि किसी समय पर वो सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट थे, ठीक है, या गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट थे, नहीं हुआ, अब वो ज्यादा बेटर कर रहे हैं then the civil servants, better कर रहे हैं in the sense in terms of you can say, uh, the pay and packages, influence, अगर लोगों में इन्फ्लुएंस की बात करें, ठीक है, uh, बहुत सारी, जैसे भी आप सक्सेस को मेजर करते हैं, नेम फेम जैसे भी, अब वो डिपेंड करता है सक्सेस को आप कैसे मेजर कर रहे हैं। बहुत सब लोगों का सक्सेस का क्राइटेरियाज अलग-अलग है, ठीक है, तो उस तरीके से आप उसको देख सकते हैं। सो बैचलर और masters in environmental sciences, economics, data sciences, ठीक है, data sciences is very like emerging field, और hotel management, fine arts, international business. Again the idea here is whether you should have a plan B और नॉट। मैंने बहुत क्लियरली अपना व्यू पॉइंट रखा है, आप भी अपना व्यू पॉइंट रखें कमेंट सेक्शन बॉक्स में। The idea here is you should, देखो इस एज में अगर कोई गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर करना चाह रहा है, ऑफिसर बनना चाह रहा है, तो this is the best way to start your career, ठीक है, नो डाउट अबाउट इट। इस यंग एज में 24, 25, 26 साल की उम्र में आपको एक ऑफिसर रैंक मिलना, एक ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलना, ये एक बहुत बड़ी बात है और एक बहुत अच्छा करियर, अ, प्रोग्रेशन है। But it is not the sole thing, ठीक है। आपको बहुत सारे सीनियर ऑफिसर्स मिल जाएँगे, they, they, those who are not very much satisfied with their services, ठीक है, they are doing the job but they are not very much satisfied, ठीक है। आपको पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पे भी बहुत सारे लोगों ने बात कही है। Uh, again the idea is not to demotivate anyone, ठीक है, द आइडिया इज अगेन सबका अपना अपना परसेप्शन है, ठीक है, सबका अपना अपना परसेप्शन है, uh, सक्सेस को देखने का, और सबका अपना अपना तरीका है किसी भी पर्टिकुलर जॉब को देखने का। व्हाट यू वांट, वाई, मैंने शुरू में वाई की बात की थी, वाई आपका क्लियर होना चाहिए। अगर वो वाई क्लियर है then things become very much clear.
उनको लिखें। और ये जो क्राइटेरियाज मैंने आपको बताया कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, स्मूथ ट्रांजिशन है, रिसोर्सेज हैं, फैमिली सपोर्ट है, फैमिली एंड फ्रेंड सपोर्ट है, नॉलेज अवेलेबल है, स्ट्रेंथ है, वो आपकी स्किल है, ये सारी चीज़ें मिलाकर आप अपना Plan B तैयार करें। That's all from my side. Thank you so much. The idea is again, मैं बार-बार कह रहा हूं कि आपकी लाइफ बहुत बेहतरीन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत वैल्यूएबल है आपकी। आप अपने पेरेंट्स से कभी एक बार पूछें बैठ के कि आपकी लाइफ की क्या वैल्यू है। अ, ये एक एग्ज़ाम आपकी लाइफ को तय नहीं करेगा और नहीं करना चाहिए किसी की भी लाइफ को। अ, आप लाइफ में बेहतरीन कर सकते हैं। बहुत सारी एग्जाम्पल हैं, इसको लेकर मैं अलग एक वीडियो बना सकता हूं जिनका प्लान ए काम नहीं किया, मतलब जिन्होंने पहले इनिशियल में जो सोचा होगा वो नहीं वर्कआउट किया, और जो Plan B था, जो भी कह लो एक ऑल्टरनेटिव करियर था, वो उसमें इतने सक्सेसफुल हुए कि मतलब वो प्लान ए उनके सामने बहुत छोटा पड़ गया, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं। तो it is just your mindset, it is very important to take one thing at a time. बिल्कुल आप उस पर focus कीजिए, बिल्कुल शिद्दत से अपनी मेहनत कीजिए, but the thing is beyond a point, start preparing for that also. That's all. Thank you.